Hello guys, welcome back to micro online service Ashta. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं ANM के बारे में। ANM के फॉर्म आ चुके हैं दोस्तों, और सबसे ज़रूरी बात यह है कि आपकी जो प्रोफाइल है, नई प्रोफाइल अब आपको बनाना होगा। कुछ अपडेशन हुए हैं वो आपको देखना होगा। यहाँ पर देखेंगे ANM के जो फॉर्म है उसकी यहाँ पर पूरी प्रोसेसिंग नोटिफिकेशन भी आ चुका है। यहाँ पर देखेंगे पूरे आपका जो नोटिफिकेशन है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले ये देख लीजिएगा, चौबीस तारीख से लेकर सात अगस्त 2024 तक आपके फॉर्म चलने वाले हैं। चलिए आपको सबसे पहले हम नोटिफिकेशन पर चलते हैं लेके। यहाँ पर आपके सामने पूरी जानकारी आपको देखने को मिल जाएगी। मध्य प्रदेश कर्मचारी मंडल भोपाल, राइट। यहाँ पर देखेंगे चौबीस तारीख से लेकर आपका जो फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, सात अगस्त 2024 तक फॉर्म चलने वाले हैं। चलिए परीक्षा का दिन क्या रहेगा, तो यहाँ पर आपके सामने दिख रहा है अट्ठाईस तारीख और उनतीस अगस्त 2024, यानी कि दिन बुधवार गुरुवार को आपकी एग्जाम हो सकती है। परीक्षा का जो शुल्क की बात करें तो शुल्क में आपका अनारक्षित श्रेणी के लिए चार सौ रुपये का शुल्क रखा गया है और S T S C, O B C इन सभी जो रिजर्व कैटेगरी है उसके लिए मात्र आपको दो सौ रुपये पे करना होगा। यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा इसमें जो पोर्टल का चार्ज रहता है वो आपको पेबल रहेगा, मतलब आपको करना रहेगा, राइट। यहाँ पर देखेंगे उम्मीदवार को सबसे पहले क्या करना रहेगा कि आपकी प्रोफाइल आपको बनाना रहेगा और इस बार नई प्रोफाइल बन रही है, कुछ आपको अपडेशन भी है तो आपको अच्छे से देखना है। प्रोफाइल नई क्रिएट करने के लिए इस वाले आपको प्रोफाइल पंजीयन के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। अगर आपके पास पहले से प्रोफाइल है या नहीं है, अगर है तो आपको हाँ करना है, नहीं है तो नहीं वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है और जीमेल आईडी दोनों को इंटर कर देना है। इसके बाद में कैप्चा कोड डालेंगे और गेट ओटीपी के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके मोबाइल के ऊपर एक ओटीपी आ जाएगा। ओटीपी को आपको सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करते हैं तो आपके सामने कुछ ऐसा लिखा, अगर ऐसा आ रहा है कि पहले से आपकी प्रोफाइल बनी हुई है, क्या आप इसे रखना चाहते हैं, जारी रखना चाहते हैं, तो यस करेंगे, अदरवाइज इसे नो करके यहाँ से एक्सेप्ट कर देंगे तो आपकी जो नई प्रोफाइल है उसके अनुसार आपकी प्रोफाइल बन जाएगी, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसे यस करके आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे कि जो हमने यस किया है तो जो नए नंबर है वो नए नंबर आपको यहाँ पर इंटर कर देना, पासवर्ड डाल देंगे, आपके मोबाइल पर ही आ जाएगा। लॉगिन करने के बाद में यहाँ पर देखेंगे आधार कार्ड क्या आपके पास है, यस करेंगे। अब दो विकल्प दिए गए इसमें, एक तो ओटीपी का रहता है, क्या आपके पास ओटीपी से आपको सत्यापन करना है या फिर केवाईसी फिंगरप्रिंट के द्वारा करना है, तो दोनों में से जो मोड आपको लगता है यहाँ से आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। ये आपका जो सत्यापन करना है तो सत्यापन करने के लिए आधार नंबर डालेंगे, कैप्चा कोड डालेंगे। अब यहाँ पर गेट ओटीपी के द्वारा हम कर रहे हैं तो एक मैसेज आपके पास जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसी के ऊपर ही एक मैसेज आएगा, यानी कि एक ओटीपी आएगा, उसे यहाँ से आपको इंटर करके आगे बढ़ा देना है। चलिए ये प्रोसेस हम करते हैं। यहाँ से हमने जैसे ओटीपी आ चुका है तो ओटीपी यहाँ पर इंटर करने के बाद में गेट डिटेल इस वाले ऑप्शन के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो पूरी जानकारी आपको यहाँ पर यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। व्यक्तिगत जानकारी में आपका नाम, यहाँ पर आपका सरनेम अगर कुछ नहीं है तो एन ए आप यहाँ पर लिख करके आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में यहाँ पर फादर का नाम, मदर का नाम, ये दोनों चीजें आपको यहाँ पर फिल करना रहेगा। मतलब ये ऊपर की पूरी जानकारी, व्यक्तिगत जानकारी। दसवीं की मार्कशीट के अनुसार आपकी जन्म तारीख आपको भरना है और पूरी डिटेल भी दसवीं की मार्कशीट के अनुसार ही भरना होगा। यहाँ पर मध्य प्रदेश के मूल निवासी, इसके बाद मेल फीमेल जो भी आपका लिंग है यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में जो श्रेणी है, श्रेणी की बात करें तो आपका जो भी जनरल, ओबीसी, एसटी, एससी जो भी आप श्रेणी में आते हैं उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर अगर आप ईडब्ल्यूएस जैसे जनरल वालों के लिए रहता है, अब यहाँ पर जो है जैसे टेंथ आपका है, ग्रेजुएशन है या फिर जो भी आपकी हाईएस्ट एजुकेशन है वो आपको सेलेक्ट करना है। आप कौन से क्षेत्र से निवास करते हैं, ग्रामीण है या फिर शहरी क्षेत्र है, तो वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। चलिए थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या आप 40% से ऊपर विकलांगता है आपकी, अगर है तो आपको यस करना होगा, अदरवाइज नो करके आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर जो आपका वैवाहिक स्तर की बात करें तो शादी हो गई है क्या, अगर शादी यस करेंगे तो यहाँ पर सब आपको जानकारी भरना होगा, आपकी जो शादी की डेट, इसके बाद में कितने जो है बच्चे कितने हैं, संख्या क्या है, इसके बाद में अंतिम बच्चे की जन्म तारीख जुड़वा है या नहीं, यह सारी जानकारी होगा, नहीं तो आपको नो करके आगे बढ़ना है। मकान नंबर यहाँ पर देखना है, ये आपको पूरा एड्रेस भरना है, आपका गांव कौन सा है, शहर कौन सा है, तहसील कौन सा लगता है, इसके बाद तालुका कौन सा लगता है, मध्य प्रदेश से हो या फिर किसी और स्टेट से हो, ठीक है। यहाँ पर आपका जो डिस्ट्रिक्ट है, पिन कोड है, सब कुछ आपको यहाँ पर फिल कर देना है। चलिए आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर आपके सामने ये जानकारी आपको बेसिक जानकारी में देखना होगा। मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी, ये दोनों जो आपने फिल किया है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अब करना क्या रहेगा, यहाँ पर शारीरिक आपके शरीर के ऊपर कोई सा एक चिन्ह जैसे मोलोन फेस ऐसा कुछ है तो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। अब इनमें से Aadhaar card, driving licence, passport या अन्य इनमें से कुछ भी आपके पास एक ऐसा आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए जो एग्जाम सेंटर में आप ले जा सकें। बायोमेट्रिक की बात करें तो बायोमेट्रिक में अगर आपकी फिंगरप्रिंट की कोई समस्या हो तो यस करना होगा, अदरवाइज नो करके छोड़ दीजिएगा। अगर है तो ये सब दिखाना होगा आपको कि क्या समस्या आ रही है, आपको सर्टिफिकेट भी देना होगा। यहाँ पर देखें घोषणा पत्र के ऊपर क्लिक करके पंजीकृत करें, ठीक है। यहाँ पर आपकी जो पंजीकरण नंबर आ जाएगा, आपका नाम वगैरह पूरी जानकारी सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे समझते हैं। यहाँ पर मध्य प्रदेश कर्मचारी मंडल के द्वारा यहाँ पर फोटो, सिग्नेचर और टेक्स्ट ये किस प्रकार से अपलोड होगा, यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा ध्यान देना है। 220 केबी से कम का आपको डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना होगा। टेम्पलेट इस प्रकार से होगा, मैं आपको सब दिखाऊंगा अभी से कैसे टेम्पलेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर टेम्पलेट के ऊपर जैसे आप क्लिक करते हैं तो ये वाला टेम्पलेट आपके सामने आ जाएगा। आपको यहाँ पर आपको जो फोटो लगाना है, नया फोटो होना चाहिए, डेट वाला होना चाहिए, ठीक है, गाइडलाइन में दिया गया है। यहाँ पर आपका जो, जो साइन है उसको प्रॉपर तरीके से बीच में करना है। अब यहाँ पर ध्यान देना है आपके जो हिंदी में या फिर इंग्लिश में जो आपको राइटिंग अच्छा लगता है लिखने में, तो वो आपको पूरा टाइप करना है। यहाँ पर जैसा पूरा आपको फिल करना रहेगा, एक्स वाई जेड पूरा, ठीक है। यहाँ पर इसको ऐसे फिल करने के बाद इसको स्कैन करके अपलोड करना रहेगा। अब करना कैसे रहेगा, यहाँ पर देखिए फोटो, फोटोग्राफ स्कैन करने के लिए यहाँ पर अपलोड होगा, सिग्नेचर के लिए यहाँ पर स्कैन होगा। इसके बाद में हस्तलिखित मतलब आपकी जो राइटिंग है वो आपको यहाँ नीचे लिखना होगा, ठीक है। अब इसके लिए यहाँ पर देखेंगे नीचे के डॉक्यूमेंट की बात करें, ये सब आपको आपको वन बाय वन करना रहेगा, मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। अब पहले आपको डॉक्यूमेंट देख लेना है। डॉक्यूमेंट की बात करें 700-800 में आपको डॉक्यूमेंट लेना रहेगा। फटाफट आपका जो डॉक्यूमेंट है वो हो जाएगा अपलोड, जेपीजी होना चाहिए। इसके बाद में यहाँ पर देखेंगे ये तो टेंथ और जाति दोनों जो भी आपका डॉक्यूमेंट है वो आपको यहाँ पर ले लेना है, ठीक है। तो मैं आपको ये सारी जानकारी तो मैं आपको नहीं बता पाऊंगा। अब यहाँ पर देखिए टेम्पलेट की बात करें, सबसे ज्यादा प्रॉब्लम टेम्पलेट में आती है। तो टेम्पलेट आपको 300 केबी में लेना है। ऊपर की बात करें तो यहाँ पर आपको 1500 और नीचे आपको 1700, ठीक है। तो 1500 बाई 1700 का आपको पिक्सल देना है। राइट पिक्सल यही रहेगा, इसमें आपको किसी भी प्रकार से ना तो फोटो कटेगा ना सिग्नेचर, राइट। यहाँ पर आपको सेव करने के लिए मैं पूरी प्रोसेस दिखाऊंगा, अच्छे से समझना। अब यहाँ पर बहुत ज्यादा आपको समझना होगा। देखिए ये आपका जो फोटोग्राफ है उसको अपलोड करने के लिए पहले क्या होता था कि एक ही बार हमने कोई भी फाइल को इस यहाँ पर अपलोड कर देते थे तो तीनों चीजें आ जाती थी। अब वन बाय वन सभी को अलग अलग करना होगा। चलिए देख लेते हैं, ये ही नई चीज है। ये नई चीज क्या है इसको आपको अच्छे से समझना होगा, गलती मत करना। यहाँ पर फोटो के ऊपर हमने क्लिक किया, यहाँ पर जो फाइल है उसको ब्राउज करेंगे और टेम्पलेट को स्कैन करेंगे, ठीक है, मतलब अपलोड करेंगे। तो यहाँ पर आपकी जो साइज है वो इस प्रकार से आपको देना होगा, यानी कि फोटो को क्रॉप करना होगा। क्रॉप करने के बाद अच्छे से इसको सेट कर लेना है, कहीं से कटे नहीं, है ना। अगर थोड़ा बहुत भी इधर उधर हो जाता है तो दिक्कत आएगी आपको। कंप्लीट होने के बाद में यहाँ पर देखेंगे कि राइट वाले जो निशान है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ये राइट वाला निशान जो दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक किया, ये फोटोग्राफ आपका आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर सिग्नेचर की बात करें तो सिग्नेचर में भी सेम ऐसे कैसे रहेगा, थोड़ा सा अलग रहता है। यहाँ पर जाना है सिग्नेचर के लिए, आपको जो सिग्नेचर है वहां पर आपको डायरेक्टली आपको क्रॉप कर लेना है, तो ये सिग्नेचर आ गया, ठीक है। अच्छे से दिखना चाहिए, कहीं पर ब्लर नहीं होना चाहिए, कुछ दिक्कत नहीं आनी चाहिए। अब बात होती है आपकी हैंड राइटिंग की, तो हैंड राइटिंग को भी आपको डायरेक्टली क्रॉप कर लेना है। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार से है, तो ये आपने जो राइटिंग है उसे हमने इस प्रकार से कर लिया है, इसे प्रिंट आउट ले लेना है। महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता पर्यवेक्षक केंद्रों के लिए प्रशिक्षण प्रवेश हेतु आपका जो परीक्षा है ANMTST 2024। चलिए फॉर्म अप्लाई करने के लिए यहाँ पर लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे, कंफर्मेशन के ऊपर क्लिक करेंगे, आगे बढ़ाई। इसके बाद में यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन नंबर है और डेट ऑफ बर्थ है, इन दोनों को आपको फिल करना है, कैप्चा कोड आपको फिल करना है। इसके बाद में यहाँ से आगे बढ़ाने के बाद देखेंगे ये पूरी प्रोफाइल आपके सामने आ जाएगी। चलिए अब यहाँ से आपका जो फॉर्म की मेन प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो करना क्या रहेगा, सबसे पहले आपकी टेंथ की मार्कशीट जो है उसके अनुसार आपका विवरण भरना होगा, आपका नाम, सरनेम जो भी है, और इसके बाद में फादर का नाम और जन्म तारीख, ये मार्कशीट के अनुसार होना चाहिए, यानी कि आपके टेन प्लस टू मार्कशीट के अनुसार जानकारी होनी चाहिए। चलिए एक मैसेज आपके सामने यहाँ पर आएगा, आपका नाम और जन्म तारीख और आपका जो है फादर का नाम, ये तीनों चीजें आपको जो है मार्कशीट के अनुसार फिल करना रहेगा। इसी मैसेज के अनुसार ही आपको पूरी जानकारी देखनी होगी। इसके नीचे मैं ये भी दिखाऊंगा कि आपको डॉक्यूमेंट्री आपको परीक्षा सेंटर में क्या लेके जाना है। चलिए इसके बाद में यहाँ पर इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद में यहाँ पर देखेंगे सेम वही चीज लिखी हुई, लेकिन एक और उसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीजें है, इसको आपको अच्छे से समझ लेना, परीक्षा सेंटर में बहुत दिक्कत आती है। चलिए सबसे पहली बात होती है कि पहले तो आपका नाम, जन्म तारीख और फादर नेम के लिए आपका जो जो डिटेल है वो आपके टेंथ की मार्कशीट के अनुसार होनी चाहिए। और एग्जाम सेंटर में ऐसे ही कुछ डॉक्यूमेंट आपको लेकर के जाना है। अगर आपने मिसमैच वाले डॉक्यूमेंट को लेकर के गए तो एग्जाम हॉल से बाहर कर दिया जाएगा। चलिए यहाँ से हम देखते हैं कि अन्य विवरण की बात करें तो बिना संदर्भ वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। चलिए यहाँ पर देखेंगे ANM के पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु इच्छुक उम्मीदवार को माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश द्वारा या फिर भोज मुक्त द्वारा आपके पास टेन प्लस टू सर्टिफिकेट प्रणाली के द्वारा पास आउट होना चाहिए और इसमें आपको भौतिक या रसायन या फिर जीव विज्ञान से आपके पास सब्जेक्ट होना चाहिए और 45% से ऊपर आपके पास मार्क्स होने चाहिए, तभी आप यहाँ पर एलिजिबल हो पाएंगे। और इसमें यहाँ पर देखेंगे इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना रहेगा। तो ऊपर यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर इसके यस करेंगे। यस करने के बाद यहाँ पर पूछा गया है क्या आप विधवा तालिका नहीं है, ऐसे नो करेंगे। इसमें अगला ऑप्शन है क्या आपने पांच साल का कोई अनुभव लिया है, अगर लिया है तो आपको यस करना होगा, अदरवाइज नो करके यहाँ से आगे बढ़ जाना है। अब यहाँ पर जो परीक्षा सेंटर है, चार परीक्षा सेंटर इसमें दिए गए हैं, इनमें से आपको सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपको सेलेक्ट करना है आपके अनुसार। जैसे हमने इंदौर, भोपाल, उज्जैन और जबलपुर, ऐसा हमने चार सेंटर लिया है, आपके अनुसार आपको सेलेक्ट करना है। ठीक है, जो भी आपके नजदीक में सेंटर बनते हैं उन्हीं को आपको सेलेक्ट करना है। ठीक है, यहाँ पर जैसे हमने चार सेंटर हमने क्लिक किया, घोषणा पत्र के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर करना क्या रहेगा, ये आपकी जो मेन प्रोसेसिंग है, मतलब आपका फॉर्म यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, यानी कि भुगतान नहीं, अभी हमने पेमेंट नहीं किया है। प्रिंट वाले ऑप्शन के ऊपर आपको एक बार क्लिक करना होगा। इसके बाद में यहाँ पर net banking, debit card, credit card, UPI, जैसे भी आपको पेमेंट करना हो आप पेमेंट कर सकते हैं।